धोरों में आपने कई झोंपड़ी देखी होगी जो Kinkar और देशी पेड़ों को काटकर बनाई जाते हैं, लेकिन धोरों में आपने फूस, बांस और मिट्टी से बनी झोंपड़ी देखी है? अगर नहीं देखी तो आज हम आपको फूस, बांस और मिट्टी से बनी झोंपड़ी दिखाते हैं। इस डिजाइनर झोंपड़ी को देखकर आप भी आश्चर्य करेंगे। इस झोंपड़ी की खासियत है कि यह सीजन के अनुसार काम करती है। जब सर्दी होती है तो यह काफी गर्म रहती है और ये जब गर्म जब गर्मी होती है तो काफी ठंडी रहती है। यहाँ Bikaner में इन दिनों बाहर से लोग आए हुए हैं जो यहाँ झोंपड़ी बनाकर रहते हैं। वे यहाँ खेती करने के लिए आए हुए हैं। उत्तर प्रदेश के बरेली के रहने वाले इस्माइल खान ने बताया कि वे यहाँ करीब दो सालों से यहाँ खेती कर रहे हैं और वे यहाँ झोंपड़ी को फूस से झोंपड़ी बनाते हैं, जो यह फूस वो जयपुर से लेकर आते हैं। इसमें लकड़ी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद इस फूस के ऊपर चिकनी मिट्टी का लेप किया जाता है, जो काफी यहाँ के लिए अनुकूल भी है। वे बताते हैं कि वे दो सालों से यहाँ रहते हैं और यहाँ इस झोंपड़ी में करीब चार लोग रहते हैं। वे यहाँ परिवार के साथ रहते हैं। इस झोंपड़ी को बनाने में करीब एक माह का समय लगा है। यह झोंपड़ी पंद्रह फुट लंबी और दस फुट चौड़ी है। इस झोंपड़ी की कीमत करीब तीस हजार रुपये है। वे बताते हैं कि इस झोंपड़ी में कई तरह की डिजाइन की गई है। इस झोंपड़ी में मिट्टी से कई तरह की डिजाइन नई नई और आकर्षक डिजाइन है। एक साइड तो जमीन से ऊपर चौकी भी बनाई गई है, जिस जहां पर लोग बिस्तर लगाकर आराम करते हैं। वहीं इस मिट्टी से बनी डिजाइन की गई यहाँ जरूरतमंद की चीजें भी रखी जाती हैं। इसके अलावा बारिश।
सर्दियों में थोड़ी गर्म रहती है और जब गर्मी आती है ना, सब थोड़ी ठंडी हो जाती है।
हम्म। अच्छा और ये झोंपड़ी किससे किस चीज़ से बनी हुई है?
ये ये फूस होता है ना, ये फलडे वाला, इसको सड़कड़ा बोलते हैं।
हम्म हम्म।
इस सड़क ये जयपुर साइड से आया हुआ है ये।
कहाँ से लेके आते हैं? और और क्या लगा हुआ है इस झोंपड़ी में?
और कुछ नहीं है, ये फूस ही है सारा। फूस है ये लकड़ी वगैरह, बांस वगैरह, इसी से बनाया हुआ है सर जी।
अच्छा अच्छा। और कितनी लकड़ी लगी है इसमें सर?
इसमें लकड़ी देख लो, बहुत लक, काफ़ी लकड़ी लगी हुई है, सब लकड़ी की मजबूती है।
और मिट्टी?
मिट्टी तो यहीं से खुदान करके जहाँ चिकनी मिट्टी होती है ऊपर लेव कर देते हैं मिट्टी का।
अच्छा।
जी।
और कितनी मिट्टी लगी है इसमें?
इसके अंदर एक ट्राली मिट्टी लग गई है जी।
एक ट्रॉली मिट्टी। और आप यहाँ कितने सालों से रह रहे हैं?
यहाँ पर मेरे को जी दूसरा साल हुआ अब।
अच्छा और कितने लोग रहते हैं?
वैसे जयपुर साइड में तो पंद्रह बीस साल हो गए थे।
आप यहाँ कितने लोग रहते हैं?
यहाँ इस प्लाट में चार आदमी हैं, दो हमें दो उधर है।
अच्छा। और कितने लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे?
यहाँ पर परिवार परिवार कर रहा है।
परिवार। और कितना समय लगता है इस झोंपड़ी को बनाने में?
एक महीना।
एक।